टूटने के बाद फिर संभलेगा टाटा का यह शेयर, एक्सपर्ट को उम्मीद कंपनी देगी 21 रुपए का डिविडेंड, 4 परसेंट चढ़ा भाव Tata Group Stock. टाटा समूह की company Tata Communications Limited Tata Communications share ने मार्च तिमाही के नतीजे जारी कर दिए हैं। इस तिमाही के दौरान कंपनी के नेट प्रॉफिट में गिरावट आई है। हालांकि कंपनी की आय में मामूली सुधार है। इस बीच कंपनी के शेयरों में गुरुवार को तूफानी तेजी आई है। इस दौरान शेयर की कीमत चार परसेंट बढ़ गई। ट्रेडिंग के अंत में शेयर की कीमत में तीन दशमलव एक पाँच परसेंट की तेजी आई और यह एक हजार दो सौ इकतीस रुपये पर पहुंच गया। ट्रेडिंग के दौरान शेयर की कीमत एक हजार दो सौ अड़तालीस दशमलव शून्य पाँच रुपये तक पहुंच गई थी। इस कंपनी का मार्केट कैप चढ़कर पैंतीस हजार बानवे दशमलव शून्य पाँच करोड़ रुपए हो गया। शेयर 12 जनवरी 2023 को बावन सप्ताह के उच्च स्तर एक हजार चार सौ उनतीस रुपये और 15 जून को बावन सप्ताह के निचले स्तर आठ सौ छप्पन रुपये पर पहुंच गया। सुस्त रहा मुनाफा। Tata Communications का नेट प्रॉफिट मार्च तिमाही में 11 परसेंट की गिरावट आई और अब तीन सौ छब्बीस दशमलव शून्य तीन करोड़ रुपए की गिरावट देखने को मिली है। पिछले वित्त वर्ष की इसी तिमाही में कंपनी का नेट प्रॉफिट तीन सौ पैंसठ दशमलव शून्य छह करोड़ रुपए था। मार्च 2022 की तिमाही में चार हजार दो सौ तिरसठ दशमलव शून्य तीन करोड़ रुपए की आय थी, जो अब बढ़कर चार हजार पाँच सौ छियासी दशमलव छह छह करोड़ रुपए हो गई। बता दें कि कंपनी ने 21 रुपए के डिविडेंड का भी ऐलान किया है। गिरकर संभलेगा share. Financial services firm Motilal Oswal ने Tata Communications के शेयर पर न्यूट्रल टैग दिया है। वहीं टिप्स दो ट्रेड्स के अभिजीत ने कहा, Tata Communications एक हजार दो सौ सत्तानवे रुपये पर मजबूत प्रतिरोध के साथ मंदी की स्थिति में दिख रही है। कंपनी के शेयर में गिरावट की संभावना दिख रही है। प्रभुदास लीलाधर की टेक्निकल रिसर्च की वाइस प्रेसिडेंट वैशाली पारेख ने कहा, शेयर में सुस्ती आएगी, हालांकि भविष्य में 1370 से 1400 रुपए के दायरे तक जा सकता है। हम 1220 रुपए के stop loss को रखते हुए 1400 रुपए के टारगेट प्राइस के साथ खरीदने की सलाह देते हैं। बता दें कि Tata Communications टेलीकॉम सेक्टर की कंपनी है। कंपनी के सेगमेंट में voice solutions, VS, data and managed services DMS और रियल एस्टेट आरई शामिल हैं। डीएमएस सेगमेंट में कॉरपोरेट डेटा ट्रांसमिशन सेवाएं, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क सिग्नलिंग और रोमिंग सेवाएं, टेलीविजन, अन्य नेटवर्क और प्रबंधित सेवाएं शामिल हैं।